जय हिंद साथियों, welcome to crazy GK trick. मैं राजा गुप्ता आप सभी को 17 से लेकर 23 अक्टूबर के महत्वपूर्ण Current Affairs को पढ़ाने वाला हूं, जो कि भारत के सभी एग्जाम्स के लिए जरूरी है। दोस्तों, इस सेशन का दो ऑब्जेक्टिव है, पहला आपका टेस्ट लेना, दूसरा आपका रिवीजन कराना। ये सेशन आज थोड़ा डिले हुआ टेक्निकल इश्यूज की वजह से। दोस्तों, हम कुछ भी हो जाए आप तक Current Affairs, आपका Current Affairs हम पहुंचा के रहेंगे। और हमने प्रॉब्लम को सॉल्व की, अब आपके सामने आपका Current Affairs आ गया है। रात को 12 बजे ही मैं सबसे पहले Current Affairs अब देने लगा हूं, इसलिए आप तैयार रहा करिए, आप पढ़िए और आगे बढ़िए। दोस्तों, सेशन शुरू करने से पहले आप सभी के लिए मोटिवेशन लाइन, आपको जहां भी प्रॉब्लम आती है तो आपको समझ में नहीं आता क्या करें, जहां तक आपको दिखाई दे आप वहां तक जाने की कोशिश करें। जब आप वहां पहुंच जाओगे तो इससे भी आगे जरूर देख पाओगे। दोस्तों, यही लाइफ है। जब समस्याएं समझ में नहीं आती हैं क्या किया जाए, तो बस आप एक एक स्टेप लीजिए और एक समय आएगा जब आप अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे। आज का सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आप सभी के सामने। मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में शुरू करने वाला भारत का सबसे पहला राज्य कौन सा है? तो मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में शुरू करने वाला भारत का सबसे पहला राज्य है एमपी। क्या नाम है? मध्य प्रदेश। दोस्तों, 16 अक्टूबर 2022 को भोपाल से इसका उद्घाटन किया गया। इस प्रोजेक्ट के तहत सबसे पहले एमबीबीएस के पहले वर्ष तीन विषयों को हिंदी माध्यम में कराया जाएगा। सबसे पहला एनाटॉमी, दूसरा फिजियोलॉजी और तीसरा बायोकेमिस्ट्री। दोस्तों, एनाटॉमी जीव विज्ञान की एक ऐसी शाखा होती है जिसमें हम शरीर के आंतरिक अंगों का अध्ययन करते हैं, और फिजियोलॉजी एक ऐसी शाखा है जिसमें हम शरीर के अंदर की क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। तो इन तीन विषयों पर पहले वर्ष क्या किया जाएगा, हिंदी माध्यम में कराया जाएगा, फिर धीरे-धीरे और विषयों को भी लाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू आप सभी के सामने, इंटरपोल की 90 नंबर की महासभा की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो 90 नंबर की महासभा की मेजबानी हमारा भारत करेगा, इंडिया करेगा। ठीक है, कर रहा हो चुका है ये। तो दोस्तों, 18 से 21 अक्टूबर तक नई दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन इंटरपोल की 90 नंबर की महासभा की मेजबानी भारत करेगा। इंटरपोल क्या है दोस्तों? इंटरपोल का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन। इसका गठन कब हुआ था? 1923 में इसका गठन हुआ था और भारत 1949 में इसमें शामिल हुआ है। दोस्तों, इंटरपोल का काम होता है पूरे दुनिया भर में जितने भी प्रकार के अपराध होते हैं तो हर एक देश के साथ कोऑर्डिनेट करना और इन अपराधों को कम करना। ठीक है, यह एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। क्वेश्चन नंबर थ्री, बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बीसीसीआई के हाल ही में नए अध्यक्ष बने हैं रोजर बिन्नी।
ठीक है, रोजर बिन्नी बने हैं। रोजर बिन्नी सौरव गांगुली की जगह बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बने हैं। रोजर बिन्नी एक ऑलराउंडर प्लेयर है। रोजर बिन्नी ऑलराउंडर प्लेयर है। 1983 के वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा विकेट किसने लिए थे? रोजर बिन्नी जी ने लिए थे। मैं आपको बता दूं, ये भारत के सबसे पहले क्रिकेटर हैं जो कि एक एंग्लो इंडियन भी हैं। रोजर बिन्नी बीसीसीआई के 36 नंबर के अध्यक्ष चुने गए हैं। दोस्तों, इनका जन्म कहां पर हुआ है? बेंगलुरु में इनका जन्म हुआ है। बीसीसीआई की बात करें तो बीसीसीआई की स्थापना 1928 में हुई है। बीसीसीआई के प्रेसिडेंट में अध्यक्ष रोजर बिन्नी है। राजीव शुक्ला, राजीव शुक्ला कौन है? इसके उपाध्यक्ष हैं। राहुल द्रविड़ मेंस क्रिकेट टीम के कोच हैं और रमेश पवार वीमेंस महिला पुरुष क्रिकेट टीम के कोच रमेश पवार हैं। ठीक है, याद रहेगा आप सभी को। वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हाल ही में नए अध्यक्ष बने। चलिए, एक बदलाव की तरफ बढ़ रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। ऐसा बहुत साल बाद हुआ है कि कोई एक नया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बना है। तो ये व्यक्ति हैं मल्लिका अर्जुन खड़गे। क्या नाम है? मल्लिका अर्जुन खड़गे। मल्लिका अर्जुन खड़गे और शशि थरूर के बीच में बहुत ही टफ फाइट थी, लेकिन मल्लिका अर्जुन खड़गे ने आईएनसी के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार को संभाल लिया है। दोस्तों, ये सोनिया गांधी का स्थान लेंगे मल्लिका अर्जुन खड़गे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात कर लेते हैं। इसकी स्थापना 1885 में हुई है और इसके संस्थापक हैं एओ ह्यूम। क्या नाम है? एओ ह्यूम। अब आपसे ये पूछा जा सकता है कि इसका पहला अधिवेशन कहां पर हुआ था, तो मुंबई में हुआ था। गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुआ था और पहले अधिवेशन के अध्यक्ष थे उमेश चंद्र बनर्जी, यानी जिन्हें हम कहते हैं डब्ल्यू सी बनर्जी। दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट आपको बता देता हूं। इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी, ठीक है। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि भारतीय महिला कौन थी, तो आईएनएससी की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष भी याद रखिएगा, ये थी सरोजनी नायडू। क्या नाम था इनका? सरोजनी नायडू नाम था इनका। इंपॉर्टेंट है। स्वतंत्रता के समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो स्वतंत्रता के समय जेबी कृपलानी थे। क्या नाम था इनका? जेबी कृपलानी।
बेलगांव अधिवेशन में महात्मा गांधी अध्यक्ष बने, पहली बार अध्यक्ष बने थे और एकमात्र मतलब इन्होंने अध्यक्षता ग्रहण की थी 1924 में, 1924 में। लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया। लाहौर अधिवेशन 1929 में हुआ, ठीक है। कोलकाता अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम को गाया गया तो 1896 में, 1896 में कोलकाता अधिवेशन हुआ और पहली बार वंदे मातरम को गाया गया। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 किस राज्य में आयोजित किए जाएंगे? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहां पर आयोजित किए जाएंगे? अगले वर्ष मध्य प्रदेश में, एमपी में आयोजित किए जाएंगे। एमपी के 8 शहरों में आयोजित किए जाएंगे। इस वर्ष कहां पर हुआ था खेलो इंडिया? हरियाणा के पंचकुला में हुआ था और हरियाणा ही इसका विनर बना था, विजेता बना था। खेलो इंडिया की शुरुआत 2018 से हुई है। भारत के प्रेजेंट में खेल मंत्री कौन है? अनुराग ठाकुर जी हैं। भारत में खेलों को लेकर के रुचि बढ़ाना और नए-नए जो स्पोर्ट्स मैन है उनको बाहर लाना, उनकी प्रतिभा को निखारना खेलो इंडिया का मकसद है। क्लियर दोस्तों, मैं आपको बता दूं अगले वर्ष 31 जनवरी 2023 से 11 फरवरी 2023 तक चलेगा खेलो इंडिया यूथ गेम्स। भारत के नए रक्षा सचिव के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों भारत के नए रक्षा सचिव बने हैं गिरिधर अरमाने। क्या नाम है इनका? गिरिधर अरमाने। तो दोस्तों आप ऐसे याद कर सकते हैं डियर फ्रेंड्स, आप ऐसे याद कर सकते हैं गिरिधर गोपाल। गोपाल जी हमारे कृष्ण जी हमारी रक्षा करते हैं। भारत के नए रक्षा सचिव गिरिधर अरमाने हैं, याद रहेगा। ये अजय कुमार का स्थान ले रहे हैं। Sanjay Kumar ministry of youth affairs में सेक्रेटरी हैं और सुधांश पंत जो है बंदरगाह, बंदरगाह यानी पोर्ट में ये सचिव हैं, याद रखिएगा। देखिए पीएम नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने गिरधर अरमाने को डिफेंस सेक्रेटरी के रूप में है। हाल ही में ग्लोबल हंगर इंडेक्स जारी किया गया। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत का कौन सा स्थान था? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का स्थान 107 हो गया है। भारत पहले 101 स्थान पे था। पहला देश जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में सबसे नंबर वन है तो बेलारूस है। सबसे पहला देश कौन सा है? बेलारूस है, ठीक है। प्यारे साथियों, पहली बार 2006 में ये जारी किया गया था और ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थुंगर हिल्फ के द्वारा जारी किया जाता है। 2021 में भारत की रैंक 101 थी, मैं आपको बता चुका हूं। सबसे नीचे है यमन, याद रखना यमन सबसे नीचे है।
दोस्तों आइए देखते हैं अगला प्रश्न। भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रेक का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो भारत का पहला एल्यूमिनियम फ्रेट रैक का उद्घाटन भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन में किया गया है। तो देखिए एल्यूमिनियम माल ढुलाई रैक का उद्घाटन अश्विनी वैष्णव भारत के केंद्रीय रेल मंत्री ने किया है, यहां पर उद्घाटन किया है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। उल्फ क्रिस्टरसन किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं? तो दोस्तों आप ऐसे भी याद रख सकते हो उनका नाम स्वीडन। क्या नाम आप ऐसा याद रख सकते हैं? उल्फ। जब उल्फ बोलते हैं, जब भी कोई स्वीट चीज आती है, मीठी चीज आती है, तो आप बोलते हैं वाह उल्फ, मतलब वाह क्या बढ़िया चीज है, कितना अच्छा स्वीट है, है ना। तो ऐसे भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। दोस्तों स्वीडन के संसद ने कंजर्वेटिव मॉडरेट पार्टी के नेता उल्फ क्रिस्टरसन को नया प्रधानमंत्री चुना है। महालेखा नियंत्रक के रूप में किसने कार्यभार को संभाला है? तो महालेखा नियंत्रक के रूप में भारती दास ने कार्यभार को संभाला है। इन्हें बोला जाता है महालेखा नहीं, लेखा महानियंत्रक बोला जाता है। आर्टिकल 149 में, आर्टिकल 149 में इनके बारे में बताया गया है। आर्टिकल 149 में सीएजी के फंक्शंस के बारे में बताया गया है। 148 से लेके 151, इसे आप 150 करिए, 150 आर्टिकल में बताया गया है, 150 में बताया गया है। 148 से लेके 151 तक सीएजी के कार्य, जो हमारे सीएजी होते हैं के बारे में बताया गया। भारत के सीएजी जो है जीसी मुर्मू हैं, जीसी मुर्मू हैं। किस नंबर के? 14 नंबर के सीएजी हैं भारत के, और ये सीजीए हैं। इनका काम होता है काउंटिंग करना। और जीसी मुर्मू जी जो कि भारत के सीजीए हैं, सीएजी हैं, कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं, तो उनका काम होता है पूरे भारत के लेखा जोखा को तैयार करना, कितना व्यय, कहाँ पर कितना खर्च हुआ है, एक्सपेंडिचर को तैयार करना, ये काउंटिंग करते हैं। भारती दास जी 17 नंबर की लेखा महानियंत्रक बनी है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, नई दिल्ली के तुगलकाबाद में अपशिष्ट से ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किसने किया है? तो अमित शाह जी ने इसका उद्घाटन किया है। जो वेस्ट प्रोडक्ट है उससे क्या किया जाएगा, उससे बनाया जाएगा, वेस्ट प्रोडक्ट से क्या बनाया जाएगा, एनर्जी बनाई जाएगी। देखिए गृह मंत्री अमित शाह जी ने कब, 20 अक्टूबर को नई दिल्ली में तुगलकाबाद में एमसीडी से, एमसीडी के अपशिष्ट से ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किया है। प्रतिदिन 2000 मीट्रिक टन कचरे का उपचार किया जाएगा और इस प्लांट से 5 मेगावाट का एनर्जी प्रोडक्शन होगा।
Question number twelve, Liz Truss किस देश की प्रधानमंत्री थी जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो लिज ट्रस ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थी। सबसे कम समय के लिए ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनी। इनके ऊपर बहुत ज्यादा दबाव बनाया गया कि आप अपनी वादे को पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो आप अपना पद छोड़ दें। दोस्तों कनाडा के प्रेजेंट में प्रधानमंत्री कौन है? जस्टिन ट्रूडो। क्या नाम है इनका? जस्टिन ट्रूडो, ये आप याद रखिएगा। न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री कौन है? Jacinda Ardern, Jacinda Ardern. ठीक है, चलिए ऑस्ट्रेलिया के देखते हैं तो एंथोनी अल्बनीज, एंथोनी अल्बनीज ये किसके प्रधानमंत्री हैं? ये ऑस्ट्रेलिया के। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मेरे साथ सारे पॉइंट्स को भी लिख सकते हैं आप। आगे बढ़ूं, चलिए। तो लिज ट्रस कब बनी थी प्रधानमंत्री? 5 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री और तीसरी महिला प्रधानमंत्री बनी। 45 दिन तक इनका कार्यकाल था, सबसे कम समय के लिए कार्यकाल था। महिला क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो प्यारे साथियों भारत ने जीता है। चलिए मेल जो थे हमारे, जो पुरुष, जो पुरुष क्रिकेटर थे वो नहीं जीते, पर महिलाओं ने जीत करके एक बार और बता दिया कि हमारी जो छोरियां किसी से कम थोड़ी हैं। दोस्तों 7 बार टाइटल जीता है महिला क्रिकेट एशिया कप और 7 बार भारत ने भी जो है मेल क्रिकेट, जो हमारे पुरुष क्रिकेटर हैं उन्होंने भी 7 बार इसे जीता है क्रिकेट एशिया कप को। ठीक है, अब देखिए दोस्तों आपको ये याद रखना है कि भारत ने किसको हराया, तो भारत ने श्रीलंका को हराया है, ये आप याद रखिएगा। गरीबी उन्मूलन के लिए, गरीबी को कम करने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो 17 अक्टूबर को मनाया जाता है गरीबी को कम करने के लिए दिवस। 16 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो वर्ल्ड फूड डे मनाया जाता है, विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड फूड डे मनाया जाता है 16 अक्टूबर को। याद रहेगा, महत्वपूर्ण है। तो गरीबी को कम करना और गरीबी के मुद्दे को उजागर करना, गरीबी, भूख और हिंसा के मुद्दे को और लोगों तक पहुंचाना, इसलिए दिवस मनाया जाता है। थीम याद रखिएगा, dignity for all in practice, dignity for all in practice. Question next है आगे आप सभी के सामने। अपूर्व श्रीवास्तव किस देश की राजदूत नियुक्त की गई है? तो अपूर्व श्रीवास्तव नई राजदूत बनी है स्लोवाकिया की। अपूर्व श्रीवास्तव स्लोवाकिया की क्या बनी है? नई राजदूत बनी है। ये आईएफएस अधिकारी हैं अपूर्व श्रीवास्तव।
इन्हें नया राजदूत बनाया गया है स्लोवाक गणराज्य में। प्रेजेंट में टोरंटो में भारत के वाणिज्य दूतावास में महावाणिज्य दूत के रूप में कार्य कर रही हैं। क्वेश्चन नंबर 16, अंडर 16 अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में भारत के लिए कांस्य पदक जीतने वाले पहले ग्रीको रोमन रेसलर कौन बन गए हैं? तो ये है साजन भानवाला। ठीक है, साजन याद रहेगा आप सभी को, थोड़ा ऐसा नाम है कि बहुत यूनिक नाम है साजन, तो आपको याद रहेगा। ये बने हैं पहले Greco Roman wrestler under 23 category में जिसने भारत को कांस्य पदक दिलाया है। ठीक है दोस्तों, 77 किलोग्राम वेट कैटेगरी में इन्होंने भारत को कांस्य पदक दिलाया है। अभी हाल ही में फ्रीडम हाउस की एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें भारत का इंटरनेट फ्रीडम स्कोर क्या रहा। तो भारत ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, कुछ इंप्रूवमेंट किया है। तो भारत का फ्रीडम हाउस रिपोर्ट के अनुसार इंटरनेट फ्रीडम स्कोर 51 हो गया है, पहले 49 था, अब 51 हो गया, दो अंक का सुधार हुआ है। भारत में जो इंटरनेट की शटडाउन की फ्रिक्वेंसी है और तीव्रता में कमी के कारण स्कोर में थोड़ा सुधार हुआ है। इंटरनेट भारत का इंप्रूव हो रहा है, अब भारत में 5G भी लॉन्च हो गया है। इंडिया की रैंकिंग को डिस्कस करते हैं, भारत की क्या रैंक है विभिन्न इंडेक्स में, आइए देखते हैं। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत की स्थान कितनी है? 107 है और पहला देश है बेलारूस। कौन जारी करता है? वेल्थ हंगर हिल्फे और कंसर्न वर्ल्ड वाइड के द्वारा जारी किया जाता है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत 40 प्लेस पर है, भारत 40 प्लेस पर है, जिसे वीपो के द्वारा जारी किया जाता है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। और पहला स्थान स्विट्जरलैंड, जो कि इनोवेशन के मामले में सबसे ज्यादा आगे है, स्विट्जरलैंड है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का स्थान बहुत बेकार है, 150 है और रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है। और पहला स्थान किसका है? नॉर्वे का है। किसका है? नॉर्वे का पहला स्थान है। विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 में भारत का प्लेस 136 है। भारत का प्लेस क्या है? 136 है। और पहले नंबर पे कौन सा देश है? फिनलैंड है। नेक्स्ट है, पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत का स्थान बहुत बेकार है, 180 है। और यहाँ पर सबसे पहला प्लेस आता है डेनमार्क का, येल और कोलंबिया विश्वविद्यालय के द्वारा इसे जारी किया जाता है। चंद्रयान 3 का प्रक्षेपण किया जाएगा, कब किया जाएगा? अच्छा क्वेश्चन है। तो चंद्रयान 3 का प्रक्षेपण इसकी जो लॉन्चिंग है जून 2023 में की जाएगी। देखिए चंद्रयान नाम से स्पष्ट है कि चंद्रमा के लिए इसकी लॉन्चिंग की जा रही है। 2019 में चंद्रयान 2 लॉन्च किया गया था। प्यारे साथियों, इसमें एक लैंडर है और एक रोवर है। तो लैंडर क्या करता है? लैंडर मदद करता है लैंडिंग के लिए, चंद्रमा में लैंडिंग के लिए। और रोवर क्या करता है? मिनरल का एक्सप्लोरेशन करता है, डिस्कवरी करता है। एक ऐसा डिवाइस, ऐसा उपकरण है जो वहां पर खोज करेगा। भारत 2027-28 तक किस नंबर की अर्थव्यवस्था बन जाएगा? तो भारत दुनिया की तीसरी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। भारत जापान को भी पीछे कर देगा। कमेंट बॉक्स में बताइए कि भारत वर्तमान में किस स्थान पर है, ये आपको बताना है। ये जो रिपोर्ट है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा जारी किया गया है। किसके द्वारा जारी किया गया है? आईएमएफ के द्वारा जारी किया गया है। आउटलुक रिपोर्ट 2022 जारी की गई है। चलिए, पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? भारत के किस राज्य को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत का सबसे पहला राज्य जो पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में नंबर वन है तो वो हरियाणा है। ये जो इंडेक्स है तीन चीजों में जारी किया जाता है, ठीक है, आप ऐसे याद रखिएगा, पॉलिटिकल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल और तीसरा है सोशल। यानी तीन आयाम में, तीन डायमेंशन में किस राज्य ने बेहतर कार्य किया है, राजनैतिक रूप से किसने न्याय दिलाया है लोगों को, आर्थिक रूप से और सामाजिक रूप से किस राज्य ने न्याय दिलाया है। आप इसे ऐसे याद रखिएगा, सेप, एस ई पी, ठीक है। तो तीन इसके आयाम हैं और तीनों डायमेंशन में हरियाणा नंबर वन है। हरियाणा का स्कोर 0.6948 है और पहले इसके बाद फिर तमिलनाडु का नंबर आता है। बड़े राज्यों की श्रेणी में जो तीन प्रकार के न्याय के वितरण में सोलहवें, सत्रहवें और अठारहवें स्थान पर महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल और झारखंड है। छोटे राज्य की श्रेणी में सबसे पहला स्थान आता है सिक्किम का। प्यारे साथियों, आर्थिक न्याय प्रदान करने में छत्तीसगढ़ अव्वल है, छत्तीसगढ़ सबसे ऊपर है और सामाजिक न्याय देने में पंजाब सबसे ऊपर है। याद रखिएगा, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, आपको उसकी पीडीएफ आपके टेलीग्राम पर और Crazy GkTrick पर मिल जाएगी। भारत अफ्रीका रक्षा संवाद कहां पर आयोजित किया गया? तो भारत और अफ्रीका का रक्षा संवाद गांधीनगर में आयोजित किया गया। कहां पर? गांधीनगर में इसका आयोजन हुआ है। देखिए, गुजरात में चल रहा है बारहवां डिफेंस एक्सपो, ये आप याद रखिएगा। दुनिया भर के देश यहाँ पर एकत्रित हो रहे हैं भारत की ताकत देखने। भारत खुद चाहता है कि वो डिफेंस के जो भी इक्विपमेंट हैं, वो वेपन्स हैं, दुनिया भर के देशों को सप्लाई करे, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में और रक्षा के क्षेत्र में खुद को करना चाहता है।
प्यारे साथियों, 18 अक्टूबर को गुजरात के गांधीनगर में हो रहा है 12वां डिफेंस एक्सपो और इसी मौके पर भारत अफ्रीका के बीच में संवाद हुआ। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का फिर से अध्यक्ष कौन सा देश बना है? तो फिर से अध्यक्ष हमारा भारत देश बना है। और अभी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का जो आ, मीटिंग हुआ इस साल भारत में ही हुआ है। देखिए 2015 में आईएसए की स्थापना हुई है। 109 देश हैं जो आईएसए में शामिल हैं इंटरनेशनल सोलर एलियंस में। अजय माथुर इसके महानिदेशक हैं, अजय माथुर इसके महानिदेशक हैं और गुरुग्राम हरियाणा में इसका हेडक्वार्टर है। गुरुग्राम हरियाणा में इसका हेडक्वार्टर है। 2015 में भारत और फ्रांस ने मिल करके इसको स्थापित किया था। इनमें वो देश शामिल होते हैं जो ट्रॉपिकल बेल्ट में आते हैं, जहां पर बहुत ज्यादा अमाउंट में हीट रिसीव होती है, सनलाइट रिसीव होती है, जो सोलर एनर्जी मिलती है उससे वो और भी एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। सोलर एनर्जी की संभावना जहां पर ज्यादा होती है वो देश इसमें शामिल है। दोस्तों भारत के ऊर्जा एवं नवीन नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री कौन है? आर के सिंह, राजकुमार सिंह है। और देखिए अगले वर्ष फ्रांस भी भारत का सह अध्यक्ष होगा, क्रिसोला जाचा रोपोलू सह अध्यक्ष होगा। चलिए डेफ एक्सपो 2022 में पीएम मोदी जी ने स्वदेशी ट्रेनर विमान एस टी टी फोर्टी का अनावरण किया। इसका निर्माण किसने किया है? तो इसका निर्माण किया एच ए एल ने, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किया है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का काम होता है भारत में विमान विमान की मैन्युफैक्चरिंग करना और भारत में इसकी रिपेयरिंग करना, असेंबलिंग करना। और इसकी स्थापना कब हुई है? 1940 में हुई है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलुरु में है। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दिल्ली में है, न्यू दिल्ली में है। और बार्क का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में है। ठीक है दोस्तों, चलिए किस देश में बाढ़ के कारण आपातकाल की घोषणा हुई है? तो बहुत ज्यादा बाढ़ आई है चाड में और पूरी कृषि खराब हो गई है, पूरी अर्थव्यवस्था चौपट हो गई है, बहुत ज्यादा मात्रा में लोग पलायन कर रहे हैं, तो चाड में ये बाढ़ आई है। चाड के राष्ट्रपति का नाम है महामत इदरिस डेबी, इन्होंने आपातकाल की घोषणा की है। एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 में एकमात्र भारतीय पदक विजेता कौन है? तो इनका नाम है हर्षदा गरुण। क्या नाम है इनका? हर्षदा गरुण।
एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप में इन्होंने एकमात्र भारत को पदक दिलाया है। 45 किलोग्राम वेट कैटेगरी में, स्नैच कैटेगरी और पूरे ओवरऑल कैटेगरी में कांस्य पदक दिलाया भारत को। इसका आयोजन कहां पर हुआ था? 6 से 16 अक्टूबर बहरीन मनामा में इसका आयोजन हुआ था। क्वेश्चन नंबर 26 आप सभी के सामने, वर्ल्ड ग्रीन सिटी पुरस्कार 2022 किस भारतीय शहर को प्राप्त हुआ है? तो वर्ल्ड ग्रीन सिटी पुरस्कार हैदराबाद को मिला है। देखिए मैं आपको बता दूं, एफॉरेस्टेशन वृक्षारोपण करने के लिए इन्होंने पेड़ों को ज्यादा से ज्यादा लगाने के लिए प्रयास किया है और इसलिए यह पुरस्कार मिला है। दक्षिण कोरिया के जेजू में, कहां पर? दक्षिण कोरिया के जेजू में international association of horticulture producers में ये पुरस्कार दिया गया है और भारत का एकमात्र शहर है जिसे पुरस्कार मिला है। तेलंगाना राज्य के लिए ग्रीन गार्लैंड पहल, इसका नाम है तेलंगाना कु हरिता हराम कार्यक्रम, तेलंगाना कु हरिता हराम कार्यक्रम, जिसमें बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण करना था। 2015-16 में इसकी शुरुआत की गई और आपको इसका असर देखने को भी मिला है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य राज्य में वृक्ष का आरोपण करना, यानी ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेस्ट्रेशन करना, पेड़ लगाना इसका मकसद था। और भौगोलिक क्षेत्र के 24% से ये बढ़कर 33% हो गया है वृक्षारोपण की वजह से, ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेस्ट कवरेज बढ़ता जा रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 को देखते हैं। ज्योति याराजी ने 100 मीटर बाधा दौड़ की दूरी कितने समय में पूरी करके एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? तो हर्डल रेस में ज्योति याराजी ने 12.82 सेकंड में 100 मीटर की दूरी तय करके एक नेशनल रिकॉर्ड बना दिया है। ये भारतीय महिला एथलीट हैं और रेलवे को रिप्रेजेंट करती हैं ज्योति जी। इन्होंने 12.82 सेकंड में नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया है। क्वेश्चन नंबर 28, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2022 के अनुसार भारत ने पिछले 15 साल में कितने भारतीयों को गरीबी से बाहर निकाला? तो भारत ने 15 सालों में 31.5 करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकाला है, लेकिन फिर भी दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब भारत में है। दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब भारत में है। अब सवाल ये उठता है कि वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक होता क्या है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स होता क्या है? देखिए, पॉवर्टी का केवल मतलब ये बस नहीं होता है कि आप किसी का पेट भर देते हैं तो उसकी पॉवर्टी खत्म हो जाए, ये बात बिल्कुल भी गलत है।
मल्टी डायमेंशन मतलब होता है बहुत सारे ऐसे आयाम जहां पर भुखमरी बस हम नहीं काउंट कर सकते। पॉवर्टी की डेफिनेशन बहुत सारी है। जैसे अगर एक बच्चा स्कूल नहीं जा पाता, स्कूल में पढ़ाई नहीं करता है, तो ये भी एक पॉवर्टी है, आप पढ़ा नहीं पा रहे उसको, पहला केस। दूसरा यानी एजुकेशन नहीं मिलना। दूसरा एक जो इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, एक इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए वो भी उसको नहीं उपलब्ध हो पा रही है, है ना, घर नहीं है उसके पास, रहने को घर नहीं है। आप उसको स्कूल भेज भी दोगे पर रहने के लिए उसके पास घर भी होना चाहिए। तीसरा यहाँ पर हेल्थ, कैसा उसका स्वास्थ्य, अगर उसका स्वास्थ्य गड़बड़ होता है तो क्या ऐसी कोई व्यवस्था है जिससे से उसकी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को दूर किया जा सकता है। तो अगर कोई देश इन सभी पैमानों पर काम कर रहा है उसकी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो है वो क्या होगी, इंप्रूवमेंट होगी। और ऐसा भारत अभी धीरे धीरे प्रयास में है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वो गरीबी से बाहर लाना चाहे। क्लियर? देखिए सबसे ज़्यादा पूरे भारत में जो खराब हालत है बिहार की है, फिर झारखंड, मेघालय, मध्य प्रदेश, तो ये हालत है। भारत के बाद नाइजीरिया एक ऐसा देश है जहां सबसे ज़्यादा गरीब है। मिशन स्कूल्स ऑफ एक्सेलेंस शुभारंभ किस राज्य में किया गया? तो मिशन स्कूल्स ऑफ एक्सेलेंस का शुभारंभ गुजरात राज्य में किया गया, एजुकेशन की क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए, क्वालिटी एजुकेशन देने के लिए, शिक्षा में गुणवत्ता लाने के लिए ये चलाया गया है। पाँच साल की ये परियोजना है। इसमें विश्व बैंक और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के द्वारा इसे क्या किया गया है, फाइनेंशियली एड किया गया है, वित्त पोषित किया गया है। दस हजार करोड़ रुपए इसका टोटल बजट है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं मोदी जी स्कीम को कैसे आगे ले जा रहे हैं। आज का आखिरी प्रश्न, किस आईआईटी ने 2021-22 के लिए राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है? तो अभी हाल ही में आईआईटी गुवाहाटी ने इस पुरस्कार को अपने नाम कर लिया है। आईआईटी गुवाहाटी ने 21-22, आईआईटी गुवाहाटी बोल रहा हूँ, आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास ने, ये आंसर होगा, ये नहीं होगा, इसे आप क्रॉस करें। IIT Madras is the right answer. देखिए ये क्या होता है बौद्धिक संपदा पुरस्कार। कोई भी संस्था, कोई भी व्यक्ति अगर, अ, वहां के लोगों के अंदर आविष्कार या आइडियाज को इनोवेशन के लिए प्रमोट करता है तो हम ये कह सकते हैं कि वो बौद्धिक संपदा पर ज़्यादा से ज़्यादा कार्य कर रहा है, और ऐसा काम आईआईटी मद्रास ने किया है। हर साल ये पुरस्कार व्यक्तियों और संस्थाओं को दिया जाता है कि आईपी निर्माण के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। चलिए दोस्तों, टी टेन सीरीज के लिए आप सभी का स्वागत है। आप सभी तो यहीं पर हैं। अब आप सभी रेडी हो जाएं। कुछ प्रॉब्लम हो रही, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो रही है, इस वजह से मेरा ध्यान भी इधर उधर हो रहा है। कोशिश यही करते हैं पढ़ाया जाए। अब बस थोड़ा ही सेशन बचा हुआ है। टी टेन सीरीज आप सभी के सामने आ गए, जो भी आपने पढ़ा है जल्दी से इसका रिवीजन करते हैं और टेस्ट लेते हैं। मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में किस राज्य में शुरू हुई है? तो मेडिकल की पढ़ाई सबसे पहले मध्य प्रदेश में हुई है। हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने क्या किया है, अभी हाल ही में उद्घाटन किया है। इंटरपोल की स्थापना कब की गई? कमेंट बॉक्स पे जल्दी से उत्तर दीजिए। इंटरपोल की स्थापना 1923 में, 1923 में हुई है। बीसीसीआई की स्थापना कब की गई? प्यारे साथियों, बीसीसीआई की स्थापना 1928 में की। जल्दी से उत्तर देना है। कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई, बताइए कमेंट बॉक्स में। कांग्रेस की स्थापना 1885, 1885 में हुई। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 किस राज्य में आयोजित किए जाएंगे, किए गए हैं? तो 2021 में कहां पर किए गए? 2021 कहां? तो ये 2021 का खेलो इंडिया यूथ गेम्स हरियाणा में किया गया, अगले वर्ष एमपी में किया जाएगा। भारत के नए रक्षा सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के नए डिफेंस सेक्रेटरी बने हैं गिरिधर अरमाने। चलिए, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत का स्थान क्या है? तो 2022 का स्थान पूछा जा रहा है, भारत 107 स्थान पर है। लेखा महानियंत्रक के रूप में किसने कार्यभार को संभाला है? तो ये हैं भारती दास जी, 17 नंबर की लेखा महानियंत्रक। महिला क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो भारत ने जीता है। किसको हराकर? श्रीलंका को हराकर। विश्व खुशहाली सूचकांक में भारत का प्लेस कौन सा है? तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत का प्लेस है 136। आज का सवाल है आप सभी के सामने, 2022 का खेलो इंडिया यूथ गेम्स किस राज्य में होगा? कमेंट बॉक्स पे बताइए। सेशन अच्छा लगा हो तो जरूर शेयर करिए। 25 से 30 मिनट में हम आपको हर सेशन प्रोवाइड करते हैं with quality current affairs, with quality static GK. और आपका समय कीमती है, हम इस बात को समझते हैं। कम समय में हम चाहते हैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट Current Affairs मिल जाए। इसकी पीडीएफ आपको फ्री में टेलीग्राम पर और हमारे Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। और दीपावली के अवसर पर दिवाली 90 कोड का यूज करके आप ऑल कोर्सेस एंड पीडीएफ में डिस्काउंट पा सकते हैं। लिमिटेड, अ, पीरियड ऑफर में, यानी बहुत ही कम समय के लिए 18 से 24 अक्टूबर तक के लिए ये ऑफर चल रहा है।
दोस्तों अब चलने का समय हो गया है। You can follow us on different social media handles, आप हमें फॉलो कर सकते हैं। फिर कल हम मिलेंगे इसी जोश इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए राजा का आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दीपावली के दिन भी क्लासेस आएंगी, मैं क्लास लेके आऊँगा, मैं पढ़ाऊँगा, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।